स्वागत है आपका इंट्रॉपी भाग दो के लेक्चर में। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने क्लॉसियस इनइक्वालिटी के बारे में समझा, कैसे उसे यूज़ करना है जिससे कि आप पता कर सकते हैं कि कोई प्रोसेस होगा कि नहीं होगा। तो वो सेकेंड लॉ से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है। सो क्लॉसियस इनइक्वालिटी बहुत ही महत्वपूर्ण है इस हिसाब से। जो एक टर्म है डेल क्यू बाई टी, उसके बारे में और हम जानेंगे और कैसे वो इंट्रॉपी से जुड़ा हुआ है। एक नया जो टर्म है, जो एक प्रॉपर्टी है, उसको कैसे इन्वेंट किया है क्लॉसियस ने, उसके बारे में हम ये जानेंगे। तो शुरुआत करते हैं। हम इंट्रॉपी को इंट्रोड्यूस करेंगे, पर पहले हम समझेंगे इस पर्टिकुलर प्रोसेस डायग्राम पे। यहाँ पे जो कंसिडर किया हुआ है वो है आपका एक पीवी डायग्राम और स्टेट वन एंड टू दो स्टेट है। प्रोसेस आप वन से टू के बीच में आ सकते हैं ए के माध्यम से, ये हो गया प्रोसेस पाथ। वापस जा सकते हैं बी के माध्यम से। इसी तरह हम ए वन से टू जो है वो सी के माध्यम से भी जा सकते हैं और वापस बी के माध्यम से आ सकते हैं। तो ये इसको मानेंगे हम, जो एजम्पशन है जो इसमें मान रहे हैं वो है रिवर्सिबल, और ये साइकिल हम कंसिडर करते हैं, चलिए ए और बी, ठीक है। इसमें हम ये भी एज्यूम करते हैं, मानते हैं ये कि ये टोटली रिवर्सिबल है या इंटरनली है, मतलब अंदर सिस्टम के अंदर है, रिवर्सिबल, ठीक है, ओके। अब अगर आपने रिवर्सिबल लिया तो ये पूरा साइकिल में आप ये पर्टिकुलर टर्म जो हमने लास्ट टाइम पढ़ा था डेल क्यू बाई टी, चूँकि ये साइकिल है और रिवर्सिबल है तो ये ज़ीरो होना चाहिए। अब ए और बी आपने कंसिडर किया तो इसमें दो भाग है, वन टू टू जो ए है और जो दूसरा बी है। तो ऑफकोर्स आप साइकिल अभी यूज़ नहीं करेंगे, आप इंटीग्रल सीधा यूज़ करेंगे, तो इसलिए ये जो सिंबल है सर्कल, और ये हो गया वन टू टू ठीक है, लेकिन अब ये कहते हैं कि ये ए के प्रोसेस ए है और ये हो गया आपका टू टू वन, ये हो गया आपका प्रोसेस बी। ठीक है, अब दूसरा साइकिल लेते हैं जो कि सी बी है या बी सी मान के चले। ये भी आपका ज़ीरो होना चाहिए क्योंकि ये रिवर्सिबल साइकिल की बात कर रहे हैं, और इसमें भी आपका वन टू, अब ये इक्वेशन को हम दोनों इक्वेशन को इसमें से हम सब्ट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो अगर हम सेकंड इक्वेशन जो है रिवर्सिबल साइकिल का ये इक्वेशन, इसको पहले से हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या निकलता है, बी तो कैंसिल हो जाएगा, आपको ये निकलेगा कि वन, सो सब्ट्रैक्ट करते हैं सेकंड इक्वेशन को फ्रॉम फर्स्ट, ठीक है, तो निकल के आएगा del Q by T A जो है वो निकल के आएगा one two two minus del Q by T C, और ये बी वाला जो टर्म है ये तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा ज़ीरो। सो इससे आपको समझ में आया कि one to two del Q by T A is equal to one to two del Q by T C, ये इम्पोर्टेंट जो टर्म है वो निकल के आया। ना इसका मतलब ये हुआ कि ये जो टर्म है ये एक इंडिपेंडेंट है पाथ से, क्योंकि आप वन से टू इंटीग्रेट करेंगे या ए के माध्यम से या बी सी के माध्यम से, कोई भी प्रोसेस ले वो इंडिपेंडेंट है। तो ये पार्ट समझ में आया कि ये इंडिपेंडेंट है, मतलब ये पाथ डिपेंडेंट नहीं है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता है, पाथ पे ये इंडिपेंडेंट ऑफ पाथ, ठीक है, और केवल ये एक स्टेट पॉइंट पे डिपेंड कर रहा है, स्टेट पे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इंडिपेंडेंट पाथ है और ये ये टर्म जो है स्टेट पे डिपेंड कर रहा है कि वन और टू, आपका एक और दो के बीच में है केवल। तो only इसको कह सकते हैं कि फाइनल पॉइंट स्टेट मतलब ये ये वन और टू जो पॉइंट है वो स्टेट पॉइंट हुआ, क्योंकि ये केवल पी और वी पे डिपेंड कर रहा है, ये पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा है। तो ये स्टेट फ़ंक्शन कह सकते हैं या इसको कह सकते हैं डिपेंड्स एंड स्टेट मतलब जो अंत में जो है। और ये जो टर्म है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि इसको आप अगर ऐसे सोचें कि ये अगर आप लेते हैं सपोज़ एक पिस्टन सिलेंडर, ठीक है, अब इसको आप कंप्रेस करते हैं यहाँ तक और उसको बाद उसको वापस लेके आते हैं, जिससे कि आपका स्टेट पॉइंट भी फिक्स हो गया। तो इंटीग्रल कर जब करेंगे आप dV तो ये ज़ीरो निकल के आता है। इसी तरह आप ये स्टेट पॉइंट कहीं से भी वापस आते हैं घूम के, तो इसकी जो प्रॉपर्टी है, जो भी प्रॉपर्टी है, चाहे वो आपका इंथैल्पी हो गया, चाहे वो इंटरनल एनर्जी हो गया, ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसका इंटीग्रेट करेंगे तो वो ज़ीरो आ जाएगा। कहने का मतलब ये जो टर्म है, ये term del Q by T, ये साइकिल के बाद जब इंटीग्रेट करते हैं साइक्लिक प्रोसेस में तो ज़ीरो आ रहा है। तो इसका कनेक्शन जो है वो प्रॉपर्टी से सीधा सीधा जुड़ा हुआ है, ये स्टेट पॉइंट से है। वही अगर आप हीट लेते हैं या वर्क लेते हैं और उसको आप साइक्लिक प्रोसेस पे करते हैं तो वो ज़ीरो नहीं होता। तो वही किसी साइक्लिक प्रोसेस पे अगर आपने किया तो ये ज़ीरो नहीं हुआ। वैसे ही अगर हीट भी देखते हैं आप, जब देखते हैं कि पूरे चार डिवाइसेस हमने हीट इंजन में यूज़ किए थे, लेकिन अगर आपने इंटीग्रेट किया डेल क्यू तो ये भी ज़ीरो नहीं होता, क्योंकि ये प्रॉपर्टी भी नहीं है, ठीक है, जबकि ये है। तो यही पॉइंट जो है क्लॉसियस ने देखा और इसको कहा कि भाई ये तो इस चीज़ की जो प्रॉपर्टी है कि बिल्कुल बिहेव करती है, और इसीलिए इस चीज़ को डिफरेंशियल एलिमेंट इसने डिफाइन किया, एक प्रॉपर्टी जो एस है, और इसका हो गया डिफरेंशियल एलिमेंट जो है डिफरेंशियल टर्म और डिफरेंशियल फॉर्म में डी एस जो है डिफाइन किया डेल क्यू बाई टी। तो इसको क्लॉसियस ने जो है करीबन 1865 में इस टर्म को एस को इंट्रोपी कहा। नाउ ये जो डेफिनेशन है del S is equal to del Q by T, ये तभी होगा जब आप इसे इंटरनली रिवर्सिबल मान के चलेंगे, क्योंकि हमने जो अभी डिफाइन किया है उसमें ये डेफिनेशन जो है, ये जब D S del Q by T से जुड़ा हुआ है वो केवल तभी जब इंटरनल रिवर्सिबल हो। बट एस जो डिफाइन हमने किया है वो प्रॉपर्टी निकल के आती है जो कि स्टेट पे डिपेंड कर रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसको जब इंटीग्रेट करेंगे हम S two minus S one, इसका यूनिट हो गया किलो जूल्स पर केल्विन। ठीक है, तो नोटिस नोटिस कीजिए कि जो हम ये निकाल सकते हैं इसमें वो डेल्टा एस है, चेंज इन एंट्रोपी। जैसे कि एनर्जी के केस में भी हमने कहा था कि भाई हम चेंज इन एनर्जी निकाल सकते हैं इनिशियल कुछ रेफरेंस से। इनिशियल अगर एनर्जी है पता है तो उसका चेंज हम आराम से डेल ई निकाल सकते हैं। इसी तरह इंट्रोपी को भी एक रेफरेंस चाहिए एस वन, तो हम चेंज इन इंट्रोपी निकाल पाएंगे। एब्सोल्यूट इंट्रोपी निकालने के लिए आपको थर्ड लॉ से जुड़ा फिर जोड़ना पड़ेगा, कुछ ना कुछ रेफरेंस चाहिए। तो थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। आ, वो एक रेफरेंस लेके हम चेंज इन इंट्रोपी निकाल सकते हैं, क्योंकि आ, उस उस केस में एस हम ज़ीरो ले सकते हैं, रेफरेंस स्टेट में एस हम ज़ीरो ले सकते हैं, जो वहाँ उसके रेफरेंस में आप हम चेंज निकाल सकते हैं। ये जो टर्म है ये जैसे हमने कहा कि वो तभी इक्वल होता है जब ये इंटरनल रिवर्सिबल है, बट ये जो लेफ्ट हैंड टर्म है ये प्रॉपर्टी है जो कि स्टेट पे डिपेंड करता है। सो, अगर आप कंसिडर करते हैं let us say T S diagram में कि आपका एक प्रोसेस वन है और एक सॉरी स्टेट पॉइंट आपका वन है और ये टू है, और एक पहला प्रोसेस होता है आपका ये रिवर्सिबल जो आप इससे कर रहे हैं, और ये जो प्रोसेस है ये आप वापस आते हैं, आ, या इसको यही कह सकते हैं कि ये आपने प्रोसेस किया वन टू टू रिवर्सिबल से, और ये वन टू टू ये डैश लाइन दे रहे हैं ये आपका हो गया इरिवर्सिबल प्रोसेस। तो क्वेश्चन ये उठता है कि क्या आपका डेल्टा एस इस वाले पाथ जो इरिवर्सिबल के पाथ से है, जो कि मान मानते हैं बी से और ये ए है, तो डेल्टा एस ए और डेल्टा एस बी क्या ये सेम होगा? तो आंसर ये है कि भाई हाँ सेम होगा, डेफिनेटली सेम होगा, क्योंकि ये टैब ये आपका स्टेट पॉइंट है। तो डेल्टा एस ए जो है डेल्टा एस बी सेम होगा, चेंज इन एंट्रोपी सेम होगा, क्योंकि स्टेट पॉइंट है या प्रॉपर्टी है, स्टेट स्टेट पे डिपेंड करता है सीधा, स्टेट पॉइंट सेम है इसीलिए आप डेल्टा एस सेम निकल के आएगा। पर डेल्टा एस बी को हम Del Q by del T नहीं लिख सकते हैं क्योंकि ये इरिवर्सिबल है। डेल्टा एस ए को हम definitely del Q by del T लिख सकते हैं क्योंकि ये इंटरनल रिवर्सिबल है। और मेनी जो खास तौर पे आप अगर प्रॉपर्टी निकालना चाहिए एंट्रोपी का तो उसके लिए आपको हमेशा लगेगा कि भाई डेल क्यू आपको चाहिए, आपको हीट इन्फॉर्मेशन चाहिए या आपको रिलेशन उसका पता होना चाहिए हीट और टेम्परेचर का। पर कई बार क्या होगा कि आपको ये रिलेशन नहीं पता चलेगा हीट और टेम्परेचर टेम्परेचर के बीच में, इसीलिए आप इंटीग्रेट नहीं कर पाएँगे। तो इसीलिए कई जो आमतौर पे फ्लूइड यूज़ करते हैं, जिसे हम वर्किंग फ्लूइड करते हैं इंजन्स में, उसके लिए हम लोगों ने एंट्रोपी जो है निकाल के रखा हुआ है और वो टेबल के फॉर्म में मिलेगा आपको। तो स्टीम इंजन के लिए या वाटर के लिए रेफ्रिजरेंट रेफ्रिजरेंट सिस्टम के लिए जो रेफ्रिजरेंट फ्लूइड यूज़ करेंगे उसकी आपके टेबल्स बनी हुई हैं और ये टेबल्स जो हैं आपको नॉर्मली रेफरेंस बुक्स में मिल जाएँगी। तो आपको डायरेक्टली उस टेबल से आप निकाल सकते हैं। तो उस टेबल में हमेशा एक रेफरेंस होगा, कोई ना कोई रेफरेंस लेके, क्योंकि एंट्रोपी आप डायरेक्ट निकाल नहीं पाएँगे तो डेल्टा एस ही होगा, लेकिन एस किसी रेफरेंस से होगा। यूजुअली रेफरेंस स्टेट जो है हम मान के चलते हैं एस इक्वल टू ज़ीरो जब हम टी इक्वल टू ज़ीरो लेते हैं। टेबल पे देखना ज़रूरी होता है क्योंकि टेबल का अपना अपना एक रेफरेंस होता है, ठीक है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि ये हमेशा रहे, तो ये रेफरेंस स्टेट जो है वो इंपॉर्टेंट होता है। तो कोई भी थर्मोडायनामिक टेबल में आपका रेफरेंस एक एलिमेंट रेफरेंस स्टेट इंपॉर्टेंट है कि उसी के माध्यम से आपका एनर्जी निकाले जाएँगे, चाहे वो इंटरनल एनर्जी हुआ या इंथैल्पी हुआ या ना अब ये इंट्रॉपी हुआ, ठीक है। आमतौर पे जैसे हमने कहा कि भाई इंटरनल ये तो है, बट ऐसे केस में जहाँ पे ये रिवर्सिबल नहीं है, ऐसे केस में हम जो है वो delta S two minus S one जो है वो greater than equal to del Q by T होगा। तो ये क्यों होता है? क्योंकि आप इसका डेफिनेशन ध्यान से देखें फिर से कि हमने जब कहा था कि क्लॉसियस इनइक्वालिटी जो है वो ये होती है, ठीक है। अगर आपने यही जो पहले हमने कंसिडर किया वन से टू और दो भाग में ए और बी, ओके, ये आपका ए तो डेफिनेटली इंटरनल रिवर्सिबल है, बी हम मान के चले कि ये रिवर्सिबल भी हो सकता है। अगर दोबारा से यहाँ पे मैं ड्रॉ करता हूँ आपको, जैसे टी एस हमने डायग्राम बनाया था वैसे ही एक पॉइंट साइकिल लेते हैं। यहाँ से हम वन टू टू कर रहे हैं, वन टू टू, ये स्टेट पॉइंट्स हैं और ये जो है डॉटेड लाइन जो है ये प्रोसेस हमें पता नहीं है, मान के चले ए, इसमें हम कहते हैं कि ये इरिवर्सिबल भी हो सकता है या रिवर्सिबल भी हो सकता है, ये पता नहीं है, ठीक है। तो ये इरिवर्सिबल भी हो सकता है और रिवर्सिबल भी हो सकता है, लेकिन जो वापस आ रहे हैं तो हम एक इंटरनली रिवर्सिबल प्रोसेस से आ रहा है, ठीक है। अब इस साइकिल को हम जो है वो क्लॉसियस इनइक्वालिटी से जोड़ते हैं। हमें पता है कि किसी भी साइकिल में अगर आप कंसिडर करते हैं साइक्लिक प्रोसेस में तो del Q by del T जो है वो लेस देन या इक्वल टू ज़ीरो होना चाहिए। तो इस केस में हम इसको एक्सपेंड करते हैं कि आपका ये जो है ये हो जाएगा del Q by T one to two जो आपका ए है plus del Q by T, ये आपको बी मान के चले, टू टू वन ये हो गया बी, जो कि आपका एक इंटरनली रिवर्सिबल है। तो ये less than equal to zero हो गया, ठीक है। और ये पार्ट हमें पता है क्योंकि ये वन टू टू जो है ये S one minus S two है, डेल्टा एस जो आपने निकाला था अभी, अभी जो डेफिनेशन लिया है वो यही है, ठीक है। तो इसको हम रीअरेंज कर सकते हैं कि आपका हो गया ये one to two del Q by T plus S one minus S two less than equal to two zero less than equal to zero, तो ये हो गया S two minus S one greater than equal to one to two del Q by del T, ठीक है। इसको अगर डिफरेंशियल फॉर्म में लिखे तो ये निकल के आएगा ये D S greater than equal to del Q by del T, ठीक है। तो ये आपका एक जनरल स्टेटमेंट है कि डिफरेंशियल फॉर्म, अभी तक हमने ये कहा था कि डी एस जो है फॉर्म है यहाँ पे, ये ये डेफिनेशन था। अभी हमने क्या किया कि इसी चीज़ को हम, इसी चीज़ को साइक्लिक प्रोसेस से निकाल के आपने ये डिफाइन किया हुआ है। तो ये एक जेनरिक डेफिनेशन हो गया कि डिफरेंशियल जो है एंट्रोपी किसी भी प्रोसेस का या तो वो ग्रेटर देन इक्वल टू होगा, या तो ग्रेटर देन होगा डेल क्यू बाई टी से, या इक्वल टू होगा। इक्वल टू तभी होगा जब इंटरनल रिवर्सिबल प्रोसेस होगा, ठीक है। तो इसी प्रोसेस, इसी चीज़ को हम लोग आगे बढ़ाते हैं कि अगर इक्वल टू करते हैं तो क्या एक टर्म आ जाएगा आपका। तो हमने ये कहा कि ये डेफिनेशन है। अब इसी चीज़ को जो हमने ये डिफरेंशियल फॉर्म में लिखा, इसी चीज़ को हम अगर इक्वल टू के फॉर्म में लिखते हैं तो del S two minus S one ये term plus additional term equal to है। तो चूँकि रिवर्सिबल इरिवर्सिबल केस में डेल क्यू प्लस टी से ज़्यादा होगा, डेल्टा एस तो ये एडिशनल टर्म आ जाता है जिसे कहते हैं एस जनरेशन। यहाँ पे इंट्रॉपी जनरेट हो रही है, प्रोड्यूस हो रही है, उत्पन्न हो रही है। इस टर्म को कहेंगे एस जनरेशन और ये ज़ीरो होगा जब इंटरनल रिवर्सिबल प्रोसेस होगा। और एस जनरेशन यही आपका ग्रेटर देन ज़ीरो होगा जब इरिवर्सिबल प्रोसेस होगा। तो इसका मतलब इस कंडीशन को लगाएँगे अगर तो आपका एस जनरेशन पे ये कंडीशन आ जाएगा, है कि नहीं? क्योंकि आपका डेल्टा एस जो है, delta S greater than equal to integral del Q by T है, ठीक है। और अगर आप डेल्टा एस को ऐसा लिखते हैं इस फॉर्म में तो एस जनरेशन पे ये कंडीशन आ जाएगा और एस जनरेशन जो है ज़ीरो होगा जब रिवर्सिबल प्रोसेस होगा, इंटरनल रिवर्सिबल प्रोसेस होगा, और ग्रेटर देन ज़ीरो होगा जब इरिवर्सिबल प्रोसेस होगा, ठीक है। तो ये एक बेसिक डेफिनेशन निकल के आया हमारा। अब इसी चीज़ को हम इसको संक्षिप्त में कहते हैं इंट्रॉपी जो चेंज है क्लोज सिस्टम का इरिवर्सिबल प्रोसेस में, वो ऑलवेज जो है हमेशा जो है इंट्रॉपी ट्रांसफर जो हीट से होगा बिटवीन सिस्टम एंड सराउंडिंग उससे ज़्यादा होगा। कहने का मतलब डेल्टा एस जो है सिस्टम का इरिवर्सिबल अगर है प्रोसेस, वो हमेशा जो है डेल जो आपका हीट जो ट्रांसफ़र हुआ है डेल क्यू बाई टी इससे ज़्यादा होगा। इक्वल टू हटा देंगे, इसमें सिंपल सा ग्रेटर देन लगा देंगे क्योंकि इसमें इरिवर्सिबल प्रोसेस तो हमेशा ज़्यादा होगा इससे। कहने का मतलब कि इरिवर्सिबल प्रोसेस में इंट्रॉपी जनरेट होती है और ये चूँकि इरिवर्सिबिलिटी जुड़ी हुई है जिसमें कि आपका कई तरह से है, आपका अगर बहुत लार्ज टेम्परेचर डिफरेंस अगर बहुत ज़्यादा है या आपका फ्रिक्शन है, इस टाइप की चीज़ों से आपके इरिवर्सिबिलिटी जनरेट होती है, उत्पन्न होती है, तो एस जनरेशन जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो होता है। तो इसी पे ये तीसरा स्टेटमेंट है कि एस जनरेशन जो है वो हमेशा पॉजिटिव होगा या ज़ीरो होगा। ज़ीरो तब होगा जब आपका रिवर्सिबल है और केवल ये प्रोसेस पे डिपेंड करता है, यही पार्ट प्रोसेस पे डिपेंड करता है एस जनरेशन। जैसे कि आप देख सकते हैं इसी चीज़ को कि भाई।
आपके वही दो स्टेट पॉइंट आप आ, ला सकते हैं, एक इरिवर्सिबल प्रोसेस से और एक रिवर्सिबल प्रोसेस से। और इरिवर्सिबल प्रोसेस में आपका जनरेशन ज़्यादा होगा, एस जनरेशन पॉजिटिव होगा और रिवर्सिबल प्रोसेस में आपका जो है ज़ीरो होगा। तो ये प्रोसेस को अफेक्ट कर रहे हैं, प्रोसेस के एफिशिएंसी को अफेक्ट करता है ये जिस तरह से आप ये प्रोसेस करते हैं। और ऑफकोर्स कोशिश ये रहनी चाहिए कि जितना आपका मिनिमम रहे, क्योंकि ये बाद में आप देखेंगे कि ये कितना ये लॉस जनरेट हो रहा है। जितना ज़्यादा जनरेट होगा उतना सिस्टम आपका एफिशिएंट होता है, इनएफिशिएंट होता जाएगा, ख़राब होते जाएगा, उसकी क्षमता जो है कम होती चली जाएगी। इसी बात को लेके एक स्टेटमेंट है जिसे हम लोग कहते हैं इंक्रीज ऑफ एंट्रोपी प्रिंसिपल। ठीक है, यही चीज़ आपको दिखाता है कि अगर आप सपोज़ कि कोई भी सिस्टम को आइसोलेट कर देते हैं, मतलब पूरा का पूरा बाहर से अलग कर देते हैं, सराउंडिंग से पूरा को आइसोलेट कर दिया, जिसमें कि ना तो मास ट्रांसफ़र हो रहा है ना हीट ट्रांसफ़र हो रहा है, ऐसे केस में अगर कोई प्रोसेस हो रहा है, चूँकि आपको बाहर से कुछ चेंजेस नहीं है लेकिन प्रोसेस हो रहा है, डेल्टा एस जो ऐसे केस में आइसोलेटेड सिस्टम में हमेशा जो है वो ग्रेटर देन या इक्वल टू होगा। ठीक है, तो आइसोलेटेड सिस्टम का मतलब ये होता है कि आपका एडियाबैटिक हो गया, मतलब हीट भी नहीं आ रहा। ठीक है, तो ऐसे केस में आपका डेल्टा एस जो है हमेशा greater than equal to zero होगा। तो ये आइसोलेटेड हुआ। ये कैसे निकला आपको? क्योंकि आपने यही स्टेटमेंट यहाँ पे किया था, delta S is greater than equal to del Q by T. अगर आइसोलेटेड है तो डेल्टा क्यू आपका ज़ीरो हो गया, तो इसका मतलब ये डेल्टा एस इसके आइसोलेटेड केस में हमेशा ग्रेटर देन या इक्वल टू ज़ीरो होगा। तो ये इसे कहते हैं कि increase of entropy principle. Entropy जो है किसी भी प्रोसेस, आइसोलेटेड प्रोसेस के लिए या तो वो कांस्टेंट रहेगी जो कि रिवर्सिबल केस में, या हमेशा बढ़ते चले जाएगी। अब इसको आप जोड़ सकते हैं यूनिवर्स से कि भाई आपका यूनिवर्स आइसोलेटेड है और इसीलिए वो, लेकिन प्रोसेस होते चले जा रहा है इंटरनली, और इसीलिए उसकी जो एंट्रोपी कहते हैं हमेशा बढ़ती चले जाएगी। चलिए इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। जो है इसको इम्पॉर्टेंट जो एक स्टेटमेंट है जो अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया था, वो ये कि क्या इंट्रॉपी एक्सटेंसिव है या इंटेंसिव है। यहाँ से तो आप सीधे सीधे देख सकते हैं कि ये डेल क्यू बाई टी जो टर्म्स हैं, इसे ये मान सकते हैं कि ये समेशन ऑफ सब सिस्टम रहेगा। तो ये एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। अगर आप इसे आइसोलेटेड सिस्टम के माध्यम से समझे तो कोई भी अगर सिस्टम ले लेते हैं आइसोलेटेड तो इसको आप डिवाइड अगर कर सकते हैं सब सिस्टम वन टू थ्री four में तो सम ऑफ़ जितना भी चेंजेस आया है इस प्रोसेस के में, जो let's say one to two के बीच में, उसके लिए आप इंडिविजुअल सब सिस्टम के चेंज इन एंट्रोपी को आप कैलकुलेट कर सकते हैं और उसको सम करेंगे तो आपको ये टोटल एंट्रोपी मिल जाएगा change in entropy delta S और ये क्योंकि ये एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। इसको अभी अब ध्यान से इसको ऐसे भी कह सकते हैं क्योंकि हम ऑलरेडी सम कर रहे हैं, अगर प्रोसेस में भी कर रहे हैं तो ध्यान दीजिए कि ये सम हम सम कर रहे हैं तो ये इंडिविजुअली हम हटा भी रहे हैं अलग अलग सब सिस्टम को ओके जो कि जैसे कि आप ये समझ सकते हैं हीट इंजन के जो डिफरेंट डिवाइसेस हैं वो भी आपका एक सब सिस्टम है। तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग चेंज इन एंट्रोपी को भी ऐड करके टोटल प्रोसेस का आप एंट्रोपी निकाल सकते हैं। तो इसीलिए ये एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। नेचुरली ये टोटल एंट्रोपी चूँकि आइसोलेटेड है तो ये डेल्टा एस आपका greater than equal to zero होगा। जैसे ये एक और एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश की, अगर ये सिस्टम है यहाँ पे तो इसके सराउंडिंग को अगर हमने आइसोलेट कर दिया बाउंड्री के माध्यम से, जब टेम्परेचर अगर डिफरेंसेस बहुत कम हो गए तो इफेक्टिवली अगर यहाँ पे कोई मास भी नहीं एक्सचेंज हो रहा है, हीट भी एक्सचेंज नहीं हो रहा है, कोई एडिशनल बाउंड्री वर्क भी नहीं हो रहा है तो एक तरह से आप इसे आइसोलेट कह सकते हैं। तो ये एक सिस्टम है जिसमें कि सिस्टम प्लस सराउंडिंग जो है दोनों मिलाकर आइसोलेट हो गई है, ठीक है। इस तरह के सिस्टम के बारे में अगर आप कहें तो क्वेश्चन ये उठता है कि ऑफ कोर्स आप दोनों सिस्टम प्लस सराउंडिंग को अलग कर सकते हैं और ये कह सकते हैं कि डेल्टा एस टोटल जो है वो delta S system plus delta S surrounding है, और आइसोलेटेड सिस्टम में डेल्टा एस टोटल जो है वो एस जनरेशन होता है। ना आप ये पूछेंगे कि भाई ऐसा कैसे? भाई आइसोलेटेड सिस्टम में अगर आप ध्यान दें फिर से, ये जो हमने किया था कि डेल्टा एस जो है, डेल्टा एस जो चेंज इन द सिस्टम है, ये हमने कहा था कि इन जनरल इस सिस्टम को, इस इस डेफिनेशन को आप अगर आगे बढ़ाएँ तो ये इन जनरल आपका del Q by T plus S generation होता है, ठीक है। अगर आइसोलेटेड है तो अगर आइसोलेटेड है तो ये ज़ीरो हो गया, तो डेल्टा एस सिस्टम क्या हुआ, एस जनरेशन, और यही आपका greater than equal to zero होगा। तो इसी चीज़ को आप अगर समझे तो ये आपका डेल एस जनरेशन है, delta S total system plus surrounding, ये आपका greater than equal to zero होगा। अब ये क्वेश्चन ये है कि ऐसे में आपका क्या ये कि सिस्टम की इंट्रॉपी क्या ये दोनों greater than equal to zero होना चाहिए या एक कम हो सकता है एक ज़्यादा हो सकता है? तो सिस्टम की इंट्रॉपी क्या कम हो सकती है?
तो इसका उत्तर यह है कि हाँ, क्योंकि ये हीट ट्रांसफ़र पे डिपेंड करता है। अगर आप हीट निकालेंगे सिस्टम से तो इंट्रॉपी कम होगा, हीट डालेंगे तो इंट्रॉपी ज़्यादा होगा। तो सिस्टम का जो इंट्रॉपी है वो कम हो सकता है, but total entropy system plus surrounding वो हमेशा बढ़ेगा या उतने ही स्तर पे रहेगा। वो डिपेंड करेगा कि क्या आपका प्रोसेस रिवर्सिबल है इंटरनली या नहीं। जैसे कि एक एग्जांपल के माध्यम से समझते हैं, ये आपका आइसोलेटेड सिस्टम है plus surrounding, isolated system plus surrounding है, जिसमें कि सिस्टम लूज़ कर रहा है हीट सराउंडिंग को और सराउंडिंग गेन कर रहा है हीट। तो डेल्टा एस सराउंडिंग ये वैल्यू दी हुई है और डेल्टा एस सिस्टम नेगेटिव दिया हुआ है, और दोनों को जब ऐड करेंगे तो एस जनरेशन जो है आपका पॉजिटिव होगा। और इसको भी आप निकाल सकते हैं, अगर आप इसे आइसोथर्मल मान के चले तो आप हीट से भी डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं, अमाउंट ऑफ हीट से भी आप डेल्टा एस निकाल सकते हैं। तो उसका कुछ एग्जाम्पल हम करेंगे और इस एग्जाम्पल के माध्यम से और हम समझने की कोशिश करेंगे। तो इस चर्चा को आगे हम जारी आगे सो इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे हम अगले लेक्चर में। एग्जाम्पल के माध्यम से और समझने की कोशिश करेंगे एंट्रोपी को कैसे इंजीनियरिंग एप्लीकेशन में यूज़ किया जाता है। फिर मुलाकात करते हैं अगले लेक्चर में।